ओरिजिनल सीरीज वाइकिंग से सौ साल बाद शुरू हुई ये story Vikings Valhalla mainly focus करती है वाइकिंग्स लीफ एरिक्सन और उसकी बहन फ्रेदिस और नॉर्डिक प्रिंस हैरल्ड सिगर्सन की ओर, और हमें एक बेहतरीन एडवेंचर पे ले जाती है। बट सीजन वन के लास्ट में बहुत सारे प्लॉट ट्विस्ट हमें देखने को मिलते हैं जो कि सीजन टू के लिए अच्छा खासा कहानी छोड़ के जाते हैं, और कुछ ऐसी चीज़ें हुई जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं और उस पर हम इस वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, और उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें तो ऐसी वीडियो आपसे मिस नहीं होंगी। फाइनल एपिसोड में क्वीन एलिफगुफ पहले जाती हैं इंग्लिश कोर्ट में, जहां पे उनके फादर इन लॉ फ्रॉकबेड होते हैं और अपनी पावर दिखाती हैं। फिर वो डिमांड करती हैं एमा के बैनिशमेंट की और उन्हें नॉर्मैंडी भेज देती हैं। हालांकि गॉडविन एक चाल चल रहा होता है इसके पीछे। एल्फगुफ आगे अपनी पावर दिखाने के लिए मर्सिया जाती हैं और उनके लॉर्ड्स को वो अपने अंडर करना चाह रही होती हैं और ये दिखाती हैं फोक्स बियर्ड के बिहाफ पे वो वहाँ जा रही हैं, जहाँ पे उन्हें गॉडविन अकम्पनी करता है। दूसरी ओर वाइकिंग कैंप में काफ़ी ज़्यादा हलचल हो रही होती है। ओलफ तुरंत रियलाइज़ करता है और जाके यार्ल कुल के साथ जुड़ जाता है, जो कि जान रहा होता है कि ये वाइजेस्ट मैन नहीं है। उसके बाद हैरल्ड एक सीक्रेट मिशन पे वहाँ आता है और वो कहता है कि वो उनके साथ जुड़ चुका है, बट वो इनडायरेक्टली उनका प्लान जानने के लिए वहाँ जाता है। फिर वो उसके बाद कैटाकेट के वॉरियर्स और ओलफ केरा और यार्ल हैकन के बीच में समझौता कराने भी जाता है, बट वो फेल हो जाता है। लेकिन लड़ाई से पहले हैकन एक पेगन सेरेमनी करती है कैटाकेट में, जहाँ पे कुछ सैक्रिफाइस देने होते हैं, जिसको देख के लियफ थोड़ा सा मूव हो जाता है। अब आता है वॉर का दिन, जब फ्रेदस, लीफ और क्लोज वॉरियर दोस्त लड़ाई करने के लिए कैटाकेट सिटी में तैयार हो जाते हैं और समुद्र की साइड और वॉल की साइड दोनों को डिफेंस करते हैं। लेकिन ओलफ और कार्ल उन्हें ट्रिक करते हैं और अंदर घुस आते हैं। यार्ल कर हैकन को बहुत सारे एरोज से मार देता है और उसे जख्मी कर देता है, बट मरते हुए वो फ्रीदस से कहती है कि you must survive, you are the last. So इससे पता लगता है कि फ्रीदस लास्ट प्रोटेक्टर है कैटाकेट की, जो कि आगे आने वाले सीजन में काफ़ी बड़ा रोल अदा करेगी। लास्ट की मेन फाइट होती है फ्रेदस और यार्ल केरा के बीच में, जिसमें फ्रेदस उसका सर धड़ से अलग कर देती है ग्रेट हॉल में ही। बट यहाँ पे इसका फायदा देखते हुए लॉर्ड उल्फ अपने मैन के साथ कैटाकेट में घुस जाता है और अपनी आर्मी से ओवर पावर कर देता है और वहां पे सबको मारने लगता है और कैटाकेट जीत लेता है। इसी का फायदा उठा के फ्रेदस वहां से निकल रही होती है, लेकिन वो हैरल्ड को भी अपने साथ ले जाती है। पहले वो थोड़ा झिझकती है, लेकिन बाद में वो उसे अपने साथ हॉर्स पे ले जाती है वहां से।
बट इसी के बीच लिव की गर्लफ्रेंड लिव को ओलफ स्टैब कर देता है और मार देता है। जैसा कि हम लोग जान रहे होते हैं कि लिव थोड़ा थोड़ा क्रिश्चियनिटी को ओर मूव हो रहा होता है, बट वो अपनी मरती हुई गर्लफ्रेंड से प्रॉमिस करता है कि वो उसके वल्हाला में जाके मिलेगा और उसके बाद वो फुल वाइकिंग मोड में आता है और कई सारे लोगों को मारने लगता है। बट सीजन के ख़त्म होते होते हम ये देखते हैं कि ओलफ जैसे अपनी खुशी मना रहा होता है तभी वहाँ कुछ शिप्स आ जाती हैं और वो शिप्स होती हैं फोक बियर्ड की, जो कि अपनी ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ अपने इलाके को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ आ जाता है अपने सन कनूट के बिहाफ पे। ओलफ ये देख के तुरंत वहाँ से भाग जाता है, लेकिन लास्ट सीन में हम देखते हैं ओलफ के कुछ आदमी रेप कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पे लिव उसे बचाता है और मार देता है और गुस्से में वो चिल्लाता है जब उसके सामने एक अनजान आदमी आ जाता है और वो अनजान आदमी कोई और नहीं बल्कि फ्रॉकबियर्ड का ग्रैंडसन यानी कि कनूट का बेटा होता है, जो कि देखने से ऐसा लग रहा है कि वो उसे मार ही देगा। सो, यहाँ पे सीजन खत्म जाता है, बट आगे आने वाले सीजन के लिए कई सारी प्लॉट ओपन छोड़ जाता है, जिसमें से पहला है लिव के साथ अब क्या होगा। सो लिव की एरिक्सन जो होते हैं वो पहले पेगन होता है, बट बाद में वो क्रिश्चियनिटी की ओर झुक जाता है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कुछ कारणवश से बाद में फिर उसे पेगन की जो रिचुअल्स होते हैं वल्हाला जाने वाले अपने वादे की वजह से वो वहाँ पे रुक जाता है। बट जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि लिव ही मेन हीरो है, सो वो यहाँ पे आगे जाके कुछ करेगा और हमें ऐसे दिख रहा है कि वो फोक्सबियर्ड के ग्रैंड चिल्ड्रन को मारने ही जा रहा है और उसे मार देगा तो उसकी स्टोरी में कुछ ट्विस्ट आ जाएंगे। बट जो कहानी है वो तो हमें आगे आने वाले सीजन में ही पता लगेगी। लेकिन इस बात से स्वेन फॉक्सबियर्ड जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि वो खुश नहीं होगा और वो कुछ ना कुछ बड़ा कदम उठाएगा लेफ के लिए, बट वो उसे मारेगा नहीं। लेकिन वो यार्ल ओलफ के पीछे तो पड़ गया है क्योंकि वो एक ट्रेटर है और उसने धोखे से कैटाकेट पे हमला किया। सो यार्ल ओलफ को नेक्स्ट सीजन में वो शायद पकड़ ले और शायद मार दे। अब बात करते हैं फ्रेदस और हारल की। जैसा कि हमने लास्ट में देखा, फ्रेदस जख्मी हारल को हॉर्स बैक पे लेके वहां से निकल जाती है और कैटाकेट खाली कर देती है। लेकिन जैसा कि उसे कहा गया है कि she is the last one, तो मतलब वो लास्ट होप है वाइकिंग्स की और वो अपने पेगन रिलीजन को बचाने के लिए वो एक आखिरी उम्मीद है और वो कैटाकेट की नई रानी बनेगी आगे जाके, जिसकी वजह से उसको किंग कैनूट और फोकबर्ड का सामना करना पड़ सकता है फ्यूचर में। एमा की स्टोरी भी यहाँ पे हमें बहुत बेहतरीन तरीके से दिखाई गई है और उसकी चालाकी तो हमने लास्ट एपिसोड में देख ही ली और कैसे उसने एल्फगफ को कंफ्यूज किया और उसके साथ खेल गई। और क्लासिक गोल्डविन जो हैं, जो कि यहाँ पे लिटिल फिंगर जैसी वाइब दे रहे हैं, उनका भी कुछ रोल बेहतरीन होने वाला है आगे आने वाले सीजन में। कैनूट जो कि अभी डेनमार्क गया है लड़ाई करने, वो वापस आएगा तो यहाँ पे उसे बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे, सो उसको उसे भी झेलना पड़ेगा।
अब आगे आने वाला सीज़न देखते हैं हम लोग क्या होगा। बट आपको कैसा लगे वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन जरूर बताइएगा, और आपकी कोई राय या थ्योरीज हो तो वो भी। और ऐसे वीडियो और देखने के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।